हाई फ्रेंज मेरा नम विने पंजवानी है और मैं एक डॉक्यमेंटरी फोटोग्रफर और फोटोगर की ट्रेनर हूँ आज मैं आपसे आपके कैमरा में शटर स्पीड के द्वारा एक्स्पूजर को कैसे सेट कर सकते हैं उसके बारे में बात करुआ हूँ हमने हमारे पिछले वीडियो में बात की थी कि सही एक्स्पूजर का मतलब होता है सही मात्रा में लाइट कैप्चर करना जब हम किसी चीज को कैमरा में कैप्चर करते हैं तो बेसिकली हम रिफलेक्टिड लाइट के बारे में बात करते हैं अगर हम इस deer की तस्वीर को capture कर रहे हैं तो उस पे गिरती वी light को जो deer का body reflect करता है उसे हम हमारे image sensor में capture करते हैं अगर हम उस तस्वीर को ज्यादा bright capture करेंगे तो उसे overexposed करेंगे बहुत dark capture करेंगे तो under exposed करेंगे और बिल्कुल सही मात्रा में उसे capture करेंगे जो visually सही लगे तो हम उसे balanced या correctly exposed करेंगे हमारी कोशिश हमेशा एक balanced exposed image लाने की होनी चाहिए हमने हमारे पिछले वीडियो में exposure triangle के बारे में में बात की थी कि exposure को aperture shutter speed और ISO के द्वारा सही exposure लाया जा सकता है आज हम सिर्फ shutter speed का उप्योग करके exposure कैसे change कर सकते हैं उसके बारे में जानकारी लेंगे बेसिकली हमारे कैमरा में जब हम info button दबाते हैं या हमारे कैमरा के उपर के LCD screen में देखते हैं तो हमें 1 by 125, 1 by 160, 1 by 4000, 1 by 13 या 30 seconds इस तरीके के figures दिखते हैं यह बेसिकली आपका shutter speed के value है इन values को हम shutter dial rotate करके change कर सकते हैं बेसिक DSLR models में जिसमें dedicated shutter dial नहीं होता हम प्लस माइनस बटन दबाके अपर्चर वाले डायल को घुमाएंगे तो उससे shutter speed चेंज होती है बेसिकली shutter क्या होता है हमारे image sensor से बिलकुल पहले एक shutter को install किया जाता है जो एक पर्दे की तरह होता है और light को sensor को hit करने से पहले block करता है हम ये set कर सकते हैं कि कितनी देर के लिए light sensor को hit करेगी और कितनी देर के लिए shutter खुला रहेगा और बंद हो जाएगा तो बेसिकली अगर हम हमारे camera में देखें तो shutter यहां पर होता है बेसिकली हम shutter के खुलने और बंद होने का समय shutter speed के द्वारा set कर सकते हैं इस diagram हम यह समझाता है कि अगर हम shutter speed को जादा रखें उसकी value बढ़ाएंगे जैसे कि 1 by 4000 इसका मतलब shutter एक second के 4000 हिस्से के लिए खुलना रहेगा और बंद हो जाएगा इसका मतलब बहुत कम देर के लिए खुलना रहेगा तो light काफी कम देर के लिए shutter से impact करेगी इससे exposure कम होता है जैसे जैसे shutter speed हम कम करते जाते हैं वैसे वैसे light जादा देर के लिए shutter से impact करती है और हमें exposure सादा मिलता है इन डायग्राम से हमें ये बात बड़ी आसानी से समझाएगी हमने हमारा camera एक जगा पर set किया है और basically manual mode पर रखकर पहली तस्वीर हमने shutter speed को 250 पर रखकर खीची है इससे हमें ऐसी तस्वीर मिली है ये तस्वीर थोड़ी under exposed लग रही है हमने अगली तस्वीर के लिए shutter dial गुमा कर shutter speed को 1 by 250 से कम करके 1 by 125 पर सेकेंड पर कर दिया है इससे हमें image थोड़ी ज़्यादा bright मिली है अब हम shutter speed को 1 by 125 से और कम करके 1 by 50 पर ले जाते हैं और तस्वीर लेते हैं इससे हमें image और ज़्यादा bright मिलती है तो दोस्तों हमने आज यह देखा कि किस तरीके से shutter speed को कम करने पर basically हमें हमारा exposure ज़्यादा मिलता है उससे उल्टा अगर हम shutter speed को बढ़ाते जाएंगे तो exposure value कम होती जाएगी image थोड़ी dark हो जाएगी हमें एक चीज का खास ध्यान रखना है कि अगर camera tripod पर mounted नहीं है तो बहुत slow shutter speed जैसे कि यह shot मैंने one by one 13th of a second पर लिया है hand head उससे अगर मेरा हाथ हेलता है तो image blur आती है और हमें इसे avoid करना चाहिए बहुत जादा slow shutter speed होने पर हमें camera को tripod पर mount करना चाहिए उमीद करता हूँ आपको यह video पसंद आया ऐसे और videos की जानकारी के लिए हमारे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीचे Thank you